लोकसभा चुनाव 2024 के लिए सभी पार्टियां तैयारी में लगी हुई हैं। झारखंड के महागठबंधन में भी चुनाव को लेकर तैयारी शुरू हो चुकी है। इसको लेकर कांग्रेस के तरफ से एक खबर सामने आई है। दरअसल सीटों के बंटवारों को लेकर कांग्रेस की तरफ से यह बात सामने आई है कि कांग्रेस खुद 9 सीट पर चुनाव लड़ना चाहती है। वहीं कांग्रेस झामुमो को 4 सीट देने के पक्ष में है। इस गठबंधन की झारखंड में सबसे छोटी पार्टी राजद को 1 सीट देने की बात चल रही है। यह बात बड़ी दिलचस्प है कि विधानसभा में सीटों के बंटवारों को लेकर बड़ी पार्टी के किरदार में झामुमो रहती है, तो वहीं लोकसभा चुनाव में कांग्रेस बड़े भाई के रोल में नजर आती है। हालांकि अभी सीटों के बंटवारे को लेकर कांग्रेस की झामुमो और राजद के साथ बैठक नहीं हुई है। जल्द ही महागठबंधन के सभी दलों के साथ इसको लेकर बैठक होनी है। बैठक के बाद ही चीजें और साफ हो पाएंगी। कांग्रेस ने अपनी तैयारी यहां तक कर ली है कि पार्टी किन सीटों पर चुनाव में अपना उम्मीदवार उतारेगी, यह भी लगभग तय माना जा रहा है। फिलहाल कांग्रेस हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम, चतरा, गोड्डा, धनबाद, रांची, खूंटी, लोहरदगा और कोडरमा लोकसभा सीट से लड़ना चाह रही है। पिछले लोकसभा चुनाव में यानी साल 2019 में कांग्रेस 7 सीटों पर चुनाव लड़ी थी, जिसमें से मात्र एक सीट पर जीत दर्ज कर पाई थी। झामुमो 4 सीट पर लड़ी थी, जिसमें से एक सीट जीत पाई थी। वहीं भाजपा 13 सीट पर लड़कर 11 सीट जीत गई थी। एक सीट आजसू के भी खाते में गई थी। सीटों के बंटवारे को लेकर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा कि 23 जून को पटना में बैठक के बाद झारखंड में सीट बंटवारे पर फैसला होगा। उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस पिछले बार से ज्यादा सीट पर चुनाव लड़ने के पक्ष में है। ठाकुर ने यह दावा किया कि झारखंड में कांग्रेस पहले से काफी मजबूत हुई है। प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने खुद तीन-तीन बार सभी जिलों का दौरा किया है। ऐसे में कांग्रेस काफी मजबूती से चुनाव में उतरने के लिए तैयार है। इस बार विपक्ष को नई रणनीति के साथ चुनाव में उतरना होगा, जिसके बाद ही जीत के सीटों का आंकड़ा बढ़ सकता है। अगले लोकसभा चुनाव की गर्माहट अब से ही महसूस होने लगी है। देश भर में तमाम पार्टियां इस चुनाव की तैयारी में लग चुकी हैं। इसी लोकसभा चुनाव को लेकर 23 जून को पटना में विपक्षी दलों की बैठक बुलाई गई है। उस बैठक के बाद साफ हो पाएगा कि विपक्षी एकता कितनी मजबूती से चुनाव मैदान में उतरेगा और झारखंड में इसका कितना असर रहेगा। हालांकि ये देखना दिलचस्प होगा कि झामुमो 4 सीटों के लिए क्या मान जाएगी। राजद एक सीट से ज्यादा की भी मांग कर सकती है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आता जाएगा, चीजें और साफ होती जाएंगी। फिलहाल के लिए इतना ही। हमारा नाम है ऋषभ गौतम और कैमरे के पीछे हैं अभिषेक, और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news. धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।